इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। दर्द निवारक के लिए hyocimax s tablet का इस्तेमाल किया जाता है। यह पेट, आंतों और ब्लैडर की ऐंठन या स्पैज्म से राहत देता है। इसे पेप्टिक अल्सर और इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम सहित पेट और इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर का इलाज करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। hyocimax s tablet को खाली पेट या भोजन से कम से कम 30-60 मिनट पहले लिया जाना चाहिए। इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा को हर दिन एक ही समय पर लिया जाना चाहिए। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। कब्ज, मुंह सूखना और सिर दर्द इस दवा के कुछ आम साइड इफ़ेक्ट हैं। इनमें से अधिकांश आमतौर पर थोड़े समय में दूर हो जाते हैं। अगर आपको इनसे परेशानी होती है या ये लंबे समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर या नर्स से बात करें। मुंह सूखने और सिर दर्द से बचने के लिए हाइड्रेटेड रहने या पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ पीने की सलाह दी जाती है। अगर इस दवा से आपको चक्कर आते हैं तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवर या किडनी की बीमारी थी या अल्सरेटिव कोलाइटिस था तो अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें, क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप comment में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।